Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, आप लोग सब बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं bitgert की इस टाइम पर थर्ड मंथली बर्न और बायबैक की वेट हो रही है और प्रॉपर डेट अनाउंसमेंट का वेट जो है वो कहीं ना कहीं पर एक हिंट ने कंप्लीट किया है। अब वो हिंट क्या है? bitgert brise ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर एक हिंट दिया है थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2023 का। अब इस हिंट को देखकर तो यही लग रहा है कि थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2023 को, यानी कि इस मंथ की लास्ट डेट में bitgert जो है वो अपना थर्ड मंथली बर्न करने जा रहा है। शायद ये अपडेट, शायद ये हिंट इस टाइम पर bitgert मार्केट के अंदर उसकी बुलिश प्रेडिक्शन के साथ और कहीं ना कहीं पर ट्रेडिंग वॉल्यूम को भी मोर देन 13% से अबव खींच चुका है। ओके, 40% सर्कुलेटिंग सप्लाई वेरीफाइड है और कॉइन मार्केट कैप पर इसका रैंक इंप्रूव होकर 161 जा चुका है। मार्केट ऑप्शन में अगर आप लोग देखें तो कूकॉइन सबसे टॉप की एक्सचेंज है, लेकिन कहीं ना कहीं पर bitgert इस टाइम पर मोर देन 26 एक्सचेंजेस में लिस्टिंग पा चुका है। और जो नया अपडेट निकल कर आ रहा है दोस्तों वो इंडियन कम्युनिटी की तरफ से coin BX, another great Indian exchange to list Brise. मतलब अब अगर मैं इंडियन कम्युनिटी की बात करूं सो सभी इंडियन एक्सचेंजेस में धीरे-धीरे करके brise की लिस्टिंग होती जा रही है। Sun crypto में ऑलरेडी स्टार्टिंग से थी, then coin DCX, then WazirX and right now coin BX में भी bitgert brise लिस्ट होता दिखाई दे रहा है। Twenty seventh of March 11:30 AM UTC time के अकॉर्डिंग ट्रेडिंग भी स्टार्ट हो जाएगी कॉइन बीएक्स में। यानी कि bitgert कम्युनिटी इस टाइम पर इंडिया के अंदर एक सुपर स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी बनती हुई दिखाई दे रही है। थर्ड मंथली बर्न जो निकल कर आ रहा है वो 31 मार्च या फिर इसके साथ साथ बायबैक भी हो सकता है, या फिर कहीं ना कहीं पर एक दूसरा हिंट हम देखें, bitgert ने बहुत टाइम पहले से अपनी टॉप टायर 1 एक्सचेंजेस लिस्टिंग की बात की है। हो सकता है कि बर्न पहले हो जाए और 31 मार्च 2023 को नई लिस्टिंग का अपडेट आए, या फिर बर्निंग, बायबैक और नई लिस्टिंग के अपडेट सारे के सारे हम लोगों को थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2023 तक दिखे। अब इनमें से कुछ भी हो, लेकिन एक चीज कंफर्म है कि आने वाले 7 से 8 दिन के अंदर bitgert के प्राइस में हम लोगों को काफी अच्छी इंक्रीमेंट दिखने वाली है, जो लास्ट 24 our में अप्रॉक्स 1.5% से ज्यादा इंक्रीज हो चुकी है। bitgert को लेकर इस टाइम पर पूरी crypto कम्युनिटी में काफी लोग जो है वो बुलिश है। इसका सबसे बड़ा रीजन है कि bitgert के कहीं ना कहीं पर जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स है, blockchain, exchanges, pay Brise option, EV brand, और फाइनली bitgert ने कहीं ना कहीं पर ट्रेवल इंडस्ट्री के अंदर भी जो अपना एक टाई अप करने की बात की है, एक पार्टनरशिप करने की बात की है, तो bitgert कम्युनिटी कहीं ना कहीं पर एक फास्टेस्ट ग्रोइंग cryptocurrency बन चुकी है 2023 के लिए। ये तो हो गया bitgert की यूटिलिटीज और इकोसिस्टम से रिलेटेड। अब कहीं ना कहीं पर bitgert कहीं ना अपनी सप्लाई को एक बहुत बड़ा हर्डल फैक्टर दिखाते हुए रेगुलर बर्न कर रहा है। 10 बर्निंग के अपडेट हैं जो इस मंथ, इस साल में अक्टूबर तक कंप्लीट होने हैं और थर्ड मंथली बर्न का अपडेट हिंट की फॉर्म में ऑलरेडी bitgert दे चुका है।
bitgert कम्युनिटी की ट्रेडिंग भी बढ़ रही है और नंबर ऑफ बायर्स भी डेली बेसिस पर बढ़ रहे हैं। लेकिन एक प्रॉब्लम आई, कई लोगों ने वो प्रॉब्लम मेरे साथ ट्विटर पर शेयर की कि bitgert कम्युनिटी के अचानक से 4000 5000 फॉलोअर्स डाउन कैसे हुए। अब फाइनली कहीं ना कहीं पर अपडेशन की प्रॉब्लम हो सकती है, बोट की प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन कहीं ना कहीं पर वो फॉलोअर्स जो थे वो दोबारा रिकवरी करते हुए, और ये जो 612.3 के फॉलोअर्स आपको bitgert के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर दिख रहे हैं दोस्तों, ये अभी तो सिर्फ और सिर्फ आप ये मान के चलिए 30% इसके अंदर bitgert के बायर है। पीपल आर वेटिंग कि bitgert कोई और नया ऐसा इकोसिस्टम अपडेट लेकर आए, कोई और नया पोटेंशियल ऐड करे ताकि bitgert की और ज्यादा जो है बाइंग हो, नंबर ऑफ बायर्स इसके अंदर ऐड हो, नंबर ऑफ होल्डर्स ज्यादा से ज्यादा बने। और कहीं ना कहीं पर अगर मैं Binance लिस्टिंग की तरफ से बात करूं तो मिनिमम जो 3 लाख की कंडीशन है, 3 लाख होल्डर की जो कंडीशन है, वो bitgert बहुत ही जल्दी उसको कंप्लीट कर ले। हालांकि bitgert के इकोसिस्टम में और कोई भी मुझे नेगेटिव इंपैक्ट नहीं दिख रहा। एक जो सबसे बड़ा हर्डल है वो है होल्डर की तरफ से। दूसरा जो हर्डल है जो कहीं ना कहीं पर bitgert कम्युनिटी के लिए बहुत बड़ी पॉइंट नहीं होगा, वो होगा लिक्विडिटी। हालांकि अगर आज की डेट में भी आप एक्सचेंजेस की तरफ से अपडेट देखें तो कूकॉइन पर bitgert की 300 प्लस की लिक्विडिटी है। ओके, और अगर डेक्स की बात की जाए तो पैनकेक स्वैप में 450 की लिक्विडिटी है। इट मींस एक सेंट्रलाइज एक्सचेंज कूकॉइन और वो भी टॉप की एक्सचेंज, और एक डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज पैनकेक स्वैप जो वो भी टॉप की एक्सचेंज 450 और 318 की लिक्विडिटी, यानी कि कहीं ना कहीं पर bitgert को लिक्विडिटी का कोई इशू नहीं है। उसके बाद टॉप स्पॉट एक्सचेंजेस की बात करें तो गेट डॉट आई ओ डॉट बड़ा नाम है, 391 की लिक्विडिटी। हुबई ग्लोबल की बात करें तो 272 की लिक्विडिटी। तो कहीं ना कहीं पर लिक्विडिटी जो है वो कोई बहुत बड़ा हर्डल नहीं है। इस टाइम पर स्पॉट एक्सचेंज में जो टॉप 14 में 14 रैंक की एक्सचेंज है bitgert, bitgert में भी मोर देन 300 की लिक्विडिटी है। वजीरेक्स में भी जो लिक्विडिटी है वो 300 के अप्रोक्स पहुंच रही है। इट मींस कि bitgert को लिक्विडिटी के टर्म्स में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। अब आता है सबसे बड़ा पॉइंट, लोग बार बार पूछते हैं कि लिक्विडिटी एग्जैक्टली होती क्या है। दोस्तों बहुत सिंपल सी टर्म में समझाता हूं, बहुत सारे तरीके से आप लिक्विडिटी को समझ सकते हैं, लेकिन एक सिंपल सी फॉर्म बताता हूं। आपने मान लीजिए कोई एक टोकन लॉन्च किया और आप उस टोकन को किसी भी एक्सचेंज पर लिस्ट करवाना चाहते हो। अब एक्सचेंज को अपना कंफर्टेबल जोन चाहिए। वो क्यों चाहिए? कल को अगर आप लोगों ने टोकन में स्कैम किया, सो लोग तो एक्सचेंज पे बिलीव कर रहे हैं, मानता हूं कि टोकन पे सबसे ज्यादा बिलीव है, लेकिन एक्सचेंज का भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले होता है। तो एक्सचेंज अपनी उस रोल को प्ले करने के लिए आप लोगों से कुछ ना कुछ आप ये समझ लिए एडवांस ले रहा है। ओके, इससे क्या होता है कि प्रोजेक्ट की लिक्विडिटी स्ट्रांग बनती है। आपने कई बार सुना होगा कि ये प्रोजेक्ट जो है 30% लिक्विडिटी पैनकेक स्वैप पर लॉक कर दी गई है इस प्रोजेक्ट की। वो लॉक का मतलब क्या है कि 30% का जो मेन फंडामेंटल है, 30% की जो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो अब एक डेक्स की बन चुकी है, उसका नाम है पैनकेक स्वैप। ऐसे ही जब Binance लिस्टिंग की बात आती है या कॉइनबेस या क्रैकन जो भी टॉप की एक्सचेंजेस है, जब इनमें लिस्टिंग की बात आती है, they are demanding the higher liquidity, क्योंकि जब तक एक्सचेंज के हाथ में पावर नहीं होगी तो एक्सचेंज लिस्ट क्यों करेगी? कल को अगर वो प्रोजेक्ट स्कैम कर जाए तो, जैसा हम लोगों ने 2022 में टेरा लूना के केस में देखा भी है। सो, अब लिक्विडिटी का पॉइंट पिछले एक डेढ़ साल से बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग हो चुका है और ये स्ट्रांग होना भी चाहिए ताकि जो ये स्पैमिंग टोकन्स होते हैं मार्केट में ये ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो ना कर सके। लेकिन अगर लिक्विडिटी का पॉइंट स्ट्रॉन्ग बनता जाएगा तो crypto से धीरे धीरे करके आप देखेंगे फ्रॉड जो प्रोजेक्ट्स हैं, स्पैमिंग जो प्रोजेक्ट्स हैं, वो निकलते जाएंगे, जेन्युइन प्रोजेक्ट्स आगे से आगे आएंगे। बिकॉज जिन्हें लॉन्ग टर्म रन करने हैं अपने प्रोजेक्ट, जिनके प्रोजेक्ट में पोटेंशियल है, they are building their utilities, use case time to time, वो कहीं ना कहीं पर लिक्विडिटी पे काम करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं और कहीं ना कहीं पर एक्सचेंजेस को, चाहे सेंट्रलाइज हो चाहे डिसेंट्रलाइज हो, दोनों एक्सचेंजेस को एक कंफर्टेबल जोन में लेकर आते हैं, तभी एक्सचेंजेस जाकर इनको लिस्ट करती है। That's why we are focus on liquidity. एक तो हो गया ये पॉइंट, ऐसे लिक्विडिटी के बहुत सारे पॉइंट है, मतलब एक वीडियो में मैं पूरा नहीं समझा पाऊंगा, लेकिन आने वाली टाइम में आपको लिक्विडिटी के ऊपर भी एक डेडिकेटेड वीडियो बनाकर दूंगा कि लिक्विडिटी कितने कितने टाइप के होते हैं, जिससे आपको एक कंफर्म हो कि हम लोग जिन पॉइंट्स में बात करते हैं कि लिक्विडिटी कम है इस टोकन के अंदर, इसलिए इसको एक्सचेंजेस की लिस्टिंग नहीं मिल रही, तो उसके क्या रीजन है, और अगर किसी प्रोजेक्ट में लिक्विडिटी ज्यादा है तो उसके क्या रीजन है। तो ओवरऑल मुझे ये बोलना है कि कहीं ना कहीं पर bitgert को इस टाइम पर लिक्विडिटी का कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर bitgert बाकी टॉप के एक्सचेंजेस के लिए भी लिक्विडिटी बनाकर खड़ा है तो टाइम टू टाइम bitgert को Binance कॉइन बेस में भी लिस्टिंग डेफिनेटली मिल जानी चाहिए, क्योंकि इस प्रोजेक्ट के अंदर एक पोटेंशियल तो निकल कर आ रहा है। अब जैसे जैसे bitgert अपने मंथली बर्न के अपडेट दे रहा है, तो हो सकता है कि अक्टूबर 2023 तक bitgert अपनी सप्लाई पर इतना मैसिव इंपैक्ट डाले कि डेफिनेटली जो टॉप एक्सचेंजेस हैं वो bitgert को लिस्ट कर लें, और वो एक बहुत बड़ा मौका होने वाला दोस्तों। मैं आपको कई बार अप्रैल से जून का जो महीना है 2023 का, वो नवंबर दिसंबर 2022 में जब भी वीडियो बनाता था तो बोलता था, देखिए वही टाइम चल रहा है, बर्निंग स्टार्ट हो चुकी है, प्राइस में इंप्रूवमेंट दिख रही है, और जैसे जैसे नेक्स्ट बर्न के अपडेट या बायबैक के अपडेट आते हैं तो प्राइस के अंदर हमें एक इंक्रीमेंट देखने को मिलता है। तो अभी हमारे पास टाइम भी है, अभी हमारे पास एक जोन भी है कंफर्टेबल bitgert को लेकर। आने वाले टाइम में 6-7 महीनों में bitgert के लिस्टिंग, bitgert के बर्निंग से सप्लाई तो इंपैक्ट होगी होगी, इसके साथ साथ लिस्टिंग का जो इंपैक्ट होगा वो bitgert के प्राइस को काफी बड़ा बनाने में हेल्प भी करेगा और डायरेक्टली हम लोगों को एक अच्छा रिवेन्यू निकालने में हेल्प होगी bitgert के प्रोजेक्ट से। सो ओवरऑल जो अब तक अपडेट्स निकल कर आ रहे हैं वो मैंने आपके साथ शेयर किया है, but please keep it in mind you are in the highly volatile market. So if you want to buy, if you want to start, if you want to trade in crypto, please do your own research first. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.